नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Apni Class में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अब आपके RSCIT exam में समय बहुत ही कम रह चुका है। दोस्तों, इसी को देखते हुए मैं आप सबके लिए RSCIT exam के नए सिलेबस के अनुसार 35 ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आया हूं जिनके आने का चांस आपके आने वाले RSCIT exam में बहुत बहुत ज़्यादा है। तो आप कृपया करके अपने एग्ज़ाम को देने से पहले इन प्रश्नों को जरूर पढ़कर जाना। मैं आपको पूरा विश्वास दिलाकर कहता हूं कि यदि आपने ये 35 प्रश्न पढ़ लिए तो आपका जो आने वाला RSCIT exam है वो बहुत ही अच्छा जाएगा और आपकी अच्छे से अच्छे परसेंटेज बनने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हमारे इस पेपर को, जिसका पहला प्रश्न पूछा गया है, कंप्यूटर के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। यानी कि दोस्तों आपको असत्य कथन का चयन करना है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास में पहला कथन ए है, दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया गया था। जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर की जो दूसरी पीढ़ी थी उसमें ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल हुआ था, यानी कि ये वाला कथन क्या है, बिल्कुल सत्य है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कंप्यूटर की टोटल पांच पीढ़ियाँ होती है। पहली पीढ़ी के अंदर क्या आई थी दोस्तों, पहली पीढ़ी के अंदर आई थी वैक्यूम ट्यूब। दूसरी पीढ़ी के अंदर क्या आई थी, दूसरी पीढ़ी के अंदर आई थी ट्रांजिस्टर। क्या आई थी दोस्तों, ट्रांजिस्टर। और तीसरी पीढ़ी के अंदर क्या आई थी, इंटीग्रेटेड सर्किट आई थी। क्या आई थी दोस्तों, इंटीग्रेटेड सर्किट। और कंप्यूटर की जो चौथी पीढ़ी है उसमें माइक्रो प्रोसेसर चिप आई थी। क्या आई थी दोस्तों, माइक्रो प्रोसेसर चिप। और पांचवी पीढ़ी के अंदर ULSI technique है उसका यूज हुआ था, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। तो इसका मतलब हमारे पास में जो ऑप्शन नंबर ए है उसका कथन बिल्कुल सत्य है। हमें असत्य कथन का चयन करना है दोस्तों। तो अगला देखते हैं बी कथन, पास्कल कंप्यूटर भाषा चतुर्थ पीढ़ी में उपयोग की गई थी। नहीं दोस्तों, पास्कल कंप्यूटर भाषा है उसका जो प्रयोग है वो कंप्यूटर की तृतीय भाषा में हुआ था, तीसरी भाषा में हुआ था, ना कि चतुर्थ पीढ़ी में हुआ था। यानी कि ये कथन क्या है, बिल्कुल असत्य है। वहीं अगले कथन भी देख लेते हैं। हमारे पास में सी कथन दिया गया है, चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर का आविष्कार 1975 में हुआ था। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही बात है। उसी के आगे डी ऑप्शन में कहा गया है कि पंचम पीढ़ी में ULSI तकनीक का उपयोग किया गया था। तो दोस्तों आपको मैंने कुछ ही देर पहले कहा था कि पंचम पीढ़ी के अंदर क्या आई थी, ULSI technique आई थी, ultra large scale integration technique आई थी। यानी कि दोस्तों ए सी डी ऑप्शन हैं उनके अंदर सत्य कथन दिए गए हैं, केवल बी ऑप्शन ऐसा है जिसमें असत्य कथन है। यानी कि दोस्तों करेक्ट आंसर क्या होगा पहले का, ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में दूसरा प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। तो दोस्तों हमारे पास में पहला ऑप्शन ए है टेली। तो दोस्तों टेली क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। और वहीं ऑप्शन बी है एम एस ऑफिस। तो दोस्तों एम एस ऑफिस भी क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। उसी प्रकार से डी ऑप्शन है मोजिला फायरफॉक्स। तो दोस्तों मोजिला फायरफॉक्स भी क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। लेकिन जो विंडोज़ 10 होता है वो किसी भी प्रकार के एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं होता, क्योंकि ये क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है। यानी कि दूसरे का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में तीसरा प्रश्न पूछा गया है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। तो इसमें हमारे पास में पहला कथन दे रखा है, यूटिलिटी सर्विसेज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का भाग है। नहीं दोस्तों, यूटिलिटी सर्विसेज है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का भाग नहीं होती, यानी कि ये पहला कथन क्या है, बिल्कुल गलत है। उसी प्रकार से दूसरा कथन दे रखा है, कंप्यूटर की गति असीमित होती है। नहीं दोस्तों, प्रत्येक कंप्यूटर की रैम अलग होती है, रोम अलग होती है, उसका प्रोसेसर अलग होता है, यानी कि हर कंप्यूटर की गति है वो सीमित है। यानी कि दोस्तों दूसरा कथन भी क्या है, असत्य है, और पहला कथन तो आपको मैंने बता ही दिया था असत्य है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, कथन एक तथा कथन दो दोनों गलत हैं। आगे हमारे पास में चौथा प्रश्न पूछा गया है, पास्कलिन डिवाइस का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों जो पास्कलिन डिवाइस है उसका निर्माण हुआ था सन 1642 में, यानी कि चौथे का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में पांचवा प्रश्न पूछा गया है, फिफ्थ जनरेशन में एक माइक्रोप्रोसेसर चिप के अंदर कितने इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को शामिल किया गया था? तो दोस्तों जो हमारे पास में माइक्रोप्रोसेसर चिप थी उसमें लगभग 10 लाख इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लगे हुए थे। कितने लगे हुए थे दोस्तों? 10 लाख इलेक्ट्रॉनिक उपकरण लगे हुए थे, यानी कि पांचवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 10 लाख। आगे हमारे पास में छठा प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से किस की को कॉम्बिनेशन की भी कहा जाता है? तो दोस्तों जो कीबोर्ड पर कॉम्बिनेशन की होती है उसे बोलते हैं कंट्रोल की, यानी कि छठे का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में सातवां प्रश्न पूछा गया है, कंप्यूटर पर गेम खेलने के लिए किस डिवाइस का अधिक से अधिक उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों कंप्यूटर पर गेम खेलने के लिए जो हमारे पास में डिवाइस है उसका नाम है जॉयस्टिक। इसी डिवाइस की सहायता से हम गेम है वो खेल सकते हैं, चाहे पबजी हो चाहे फ्री फायर हो, यानी कि सातवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में आठवां प्रश्न पूछा गया है, सबसे तेज गति से प्रिंट निकालने वाला प्रिंटर कौन सा है? तो दोस्तों सबसे तेज गति से प्रिंट निकालने वाला जो प्रिंटर है उसका नाम है लेजर प्रिंटर, यानी कि आठवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में नौवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सी data storage device secondary memory का उदाहरण नहीं है? तो दोस्तों आप सब जानते हो कि रैम क्या है, प्राइमरी स्टोरेज का उदाहरण है, ये सेकेंडरी स्टोरेज का उदाहरण नहीं है, यानी कि नौवें का करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। और वहीं hard disk, CD disk, pen drive, ये तीनों के तीनों क्या हैं, सेकेंडरी स्टोरेज के उदाहरण हैं। आगे हमारे पास में दसवां प्रश्न पूछा गया है, घरों में नॉर्मल उपयोग आने वाले कंप्यूटर्स किस श्रेणी में रखे जाते हैं? तो दोस्तों जो हमारे पास में घर के अंदर कंप्यूटर पड़े हैं, जो लैपटॉप पड़े हैं, उन्हें बोलते हैं माइक्रो कंप्यूटर, यानी कि दसवीं का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया है, आधार कार्ड से संबंधित समस्त सुविधा प्रदान करने वाली वेबसाइट कौन सी है? तो दोस्तों आपको मैंने कई वीडियो में बताया है कि आधार कार्ड बनाने वाली कंपनी है उसका नाम होता है यू आई डी ए आई. क्या नाम होता है दोस्तों? U I D A I. तो आधार कार्ड से संबंधित सूचना है वो भी कौन सी वेबसाइट देगी, W W W dot U I D A I dot government dot in, यानी कि ग्यारहवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में बारहवां प्रश्न पूछा गया है, अगर आप घर बैठे पेटीएम से ऑनलाइन बिजली बिल का भुगतान करते हैं तो आपको कितना अतिरिक्त शुल्क देना होता है? तो दोस्तों यदि आप घर बैठे पेटीएम ऐप से अपने बिजली बिल का भुगतान करना चाहते हो तो आपको कोई भी अतिरिक्त शुल्क है वो नहीं देना होगा, आपका जितना बिल आया है आपको उतना ही पे करना है, यानी कि बारहवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में तेरहवां प्रश्न पूछा गया है, इंटरनेट बैंकिंग से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें पहला कथन दिया गया है, इंटरनेट बैंकिंग शुरू करवाने के लिए वार्षिक शुल्क देना पड़ता है। नहीं दोस्तों, यदि आपको अपने बैंक अकाउंट में इंटरनेट बैंकिंग सुविधा शुरू करवानी है तो आपको किसी भी प्रकार से वार्षिक शुल्क नहीं देना होगा, यानी कि ये वाला कथन क्या है, बिल्कुल असत्य है। उसी प्रकार से दूसरा कथन दिया गया है, इंटरनेट बैंकिंग के लिए आपका संबंधित बैंक में अकाउंट होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको किसी भी बैंक में इंटरनेट बैंकिंग सुविधा शुरू करवानी है तो आपको उस बैंक के अंदर अपना अकाउंट है वो तो होना ही आवश्यक चाहिए। इसलिए ये कथन क्या है, बिल्कुल सत्य है और ये वाला क्या है, असत्य है। तो हमारे पास में करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। इसमें कहा गया है कि कथन एक असत्य और कथन दो क्या है, सत्य है। आगे हमारे पास में चौदहवां प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित कथन में से कौन सा कथन असत्य है। तो दोस्तों जो हमारे पास में असत्य कथन है वो है ऑप्शन नंबर डी। इसमें कहा गया है कि कंप्यूटर का आईक्यू लेवल होता है। नहीं दोस्तों, कंप्यूटर का कोई भी दिमाग नहीं होता, हम जो उसे कार्य देते हैं केवल वो उसी को करता है। जैसे कि आपने कंप्यूटर को कहा यूट्यूब खोलिए तो वो यूट्यूब खोल देगा, उसको अपने आप कुछ नहीं करना आता। तो हमारे पास में चौदहवें के अंदर जो असत्य कथन है वह है ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया है, अगर आप ऑनलाइन अपने व्यवसाय को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच पहुंचाना चाहते हैं तो आप किस तकनीक का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों आप अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए डिजिटल मार्केटिंग ऐप है उसको बढ़ावा देंगे, यानी कि पंद्रहवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारे पास में सोलहवां प्रश्न पूछा गया है, अगर आप इंटरनेट कनेक्शन लेना चाहते हैं तो आप किससे संपर्क करेंगे। तो दोस्तों मैं मेरे एरिया के अंदर इंटरनेट सर्विस लेने के लिए आईएसपी से संपर्क करूंगा, यानी कि जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करता है उससे संपर्क करूंगा, यानी कि सोलहवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में सत्रहवां प्रश्न पूछा गया है, इंटरनेट का उपयोग किस क्षेत्र में किया जाता है। तो दोस्तों फिलहाल दुनिया के अंदर जो इंटरनेट का सर्वाधिक उपयोग है वो रियल टाइम अपडेट लेने के लिए किया जा रहा है, यानी कि आपको अधिक से अधिक न्यूज प्राप्त हो हर क्षेत्र में, चाहे वो स्पोर्ट का हो, चाहे वो पॉलिटिक्स का हो, चाहे वो ट्विटर का हो, आपको अधिक से अधिक न्यूज प्राप्त हो, इसलिए लोग इंटरनेट का उपयोग कर रहे हैं। यानी कि सत्रहवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में अठारहवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन एक यूआरएल से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले मैं यूआरएल की फुल फॉर्म है वो बताना चाहूँगा। दोस्तों यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। और दोस्तों यदि आपको मैं यूआरएल का एग्जाम्पल बताऊं तो कुछ इस प्रकार से होगा। देखिए हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot Gyan alert dot com. क्या दोस्तों, W W W dot Gyan alert dot com. तो ये क्या है, हमारा यूआरएल है। तो दोस्तों किसी भी यूआरएल के अंदर डब्ल्यू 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 आता है, डॉट कॉम भी आता है, एच टी टी पी भी आता है, यानी कि बी सी डी ऑप्शन ये क्या है, यूआरएल से संबंधित है, लेकिन वेब सर्वर है वो यूआरएल से संबंधित नहीं है। यानी कि अठारहवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारे पास में उन्नीसवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउजर नहीं है। तो दोस्तों आप जानते ही हैं कि मोजिला फायरफॉक्स क्या है, वेब ब्राउजर का उदाहरण है, और वहीं यूसी ब्राउजर भी क्या है, वेब ब्राउजर का उदाहरण है, और माइक्रोसॉफ्ट एज जो कि विंडोज़ टेन ने अपना एक अलग वेब ब्राउजर जारी किया है, ये भी क्या है, वेब ब्राउजर का उदाहरण है। लेकिन जो ब्रिक्स है वो किसी भी प्रकार का वेब ब्राउजर का उदाहरण नहीं है, यानी कि यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा उन्नीसवें का, ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में बीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस वर्ड में चयनित टेक्स्ट को कट करने की कमांड क्या है। तो दोस्तों यदि आपको एम एस वर्ड के अंदर जो वर्ड्स हैं उनको कट करना है तो आप कंट्रोल प्लस एक्स कुंजी है उसका उपयोग करेंगे, यानी कि बीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
आगे हमारे पास में इक्कीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस वर्ड में आप क्या इंसर्ट नहीं कर सकते? तो दोस्तों आप एम एस वर्ड के अंदर टेबल इंसर्ट कर सकते हो, ऑडियो एंड वीडियो भी इंसर्ट कर सकते हो, चार्ट्स भी इंसर्ट कर सकते हो, लेकिन पीडीएफ फाइल है वो इंसर्ट नहीं कर सकते, क्योंकि एम एस वर्ड तो खुद पीडीएफ बनाता है, उसमें आप पीडीएफ फाइल कैसे डालोगे? यानी कि इक्कीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में बाईसवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सा एक एम एस वर्ड का वर्जन नहीं है? तो दोस्तों एम एस वर्ड 2003 होता है, एम एस वर्ड 2013 भी होता है और एम एस वर्ड 2016 भी होता है। लेकिन दोस्तों एम एस वर्ड 2008 है वो किसी भी प्रकार का वर्जन नहीं होता, यानी कि बाईसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में तेईसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस वर्ड में टेक्स्ट के नीचे हरी लाइन किस कारण से प्रस्तुत होती है? तो दोस्तों एम एस वर्ड में यदि आप कोई एक स्पेलिंग गलत लिख देते हो तो होता क्या है कि उस स्पेलिंग के नीचे हरी लाइन आ जाती है, यानी कि हरी लाइन का मतलब ये है कि आपने स्पेलिंग के अंदर ग्रामर में गलती की है, यानी कि तेईसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारे पास में चौबीसवां प्रश्न पूछा गया है, पेज लेआउट टैब में आप क्या नहीं कर सकते? तो दोस्तों जो पेज लेआउट ऑप्शन होता है उसके अंदर आप वाटरमार्क भी लगा सकते हो, पेज कलर है उसको बदल सकते हो, पेज मार्जिन सेट कर सकते हो, लेकिन जो पेज का हेडर और फुटर होता है उसको प्रिंट नहीं कर सकते, यानी कि चौबीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में पच्चीसवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सा टास्क है जिसे एम एस वर्ड में नहीं किया जा सकता? तो दोस्तों आप एम एस वर्ड के अंदर टेबल बना सकते हो, वर्ड फाइल से पीडीएफ फाइल क्रिएट कर सकते हो, चार्ट्स का निर्माण भी कर सकते हो, लेकिन आप वीडियो एडिटिंग है वो नहीं कर सकते, यानी कि पच्चीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में छब्बीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस वर्ड में किस प्रकार के चार्ट्स बना सकते हैं? तो दोस्तों एम एस वर्ड के अंदर column chart, bar chart, area chart, ये तीनों के तीनों चार्ट बना सकते हैं, यानी कि ऑप्शन ए है वो करेक्ट होगा। आगे भी देख लेते हैं क्या क्या ऑप्शन है। और वहीं ऑप्शन बी में कहा गया है केवल लाइन चार्ट और पाई चार्ट, ये भी बना सकते हैं दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी इन दोनों के अंदर जितने भी चार्ट्स दिए गए थे वो हम एम एस वर्ड के अंदर बना सकते हैं, यानी कि करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों ए एंड बी। आगे हमारे पास में सत्ताईसवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सा विकल्प व्यू टैब में नहीं होता? तो दोस्तों व्यू टैब में आप कॉलम लेआउट व्यू है उसे नहीं देख सकते, यानी कि सत्ताईसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे हमारे पास में अट्ठाईसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस वर्ड तथा एम एस एक्सेल में निम्न में से क्या अलग है? तो दोस्तों जो हमारे पास में एम एस एक्सेल है वो एम एस वर्ड से इस प्रकार भिन्न है कि हम एम एस एक्सेल के अंदर किसी गणितीय गणना के लिए फंक्शन का उपयोग कर सकते हैं, जो कि ये कार्य एम एस वर्ड में नहीं होता, यानी कि अट्ठाईसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में उनतीसवां प्रश्न पूछा गया है, कॉपी और पेस्ट के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों शब्दों को कॉपी करना है तो आपको कंट्रोल प्लस सी दबाना होगा, और यदि शब्दों को पेस्ट करना है तो आपको कंट्रोल प्लस we कुंजी का प्रयोग करना होगा, यानी कि उनतीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में तीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस वर्ड के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों तीसवें प्रश्न के अंदर जो सही कथन है वो है हमारे पास में ऑप्शन नंबर डी। इसमें कहा गया है एम एस वर्ड 2010 में फाइल टैब में सेव, ओपन तथा न्यू के ऑप्शन होते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये ऑप्शन जो हैं वो फाइल टैब में होते हैं, यानी कि करेक्ट आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में इकतीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस एक्सेल 2010 में यदि कोई सेल डी नंबर की कॉलम और चार नंबर की रो पर हो तो उस सेल का एड्रेस क्या होगा? यानी कि दोस्तों आपके पास में कोई एक सेल है जो कि डी नंबर के कॉलम पर पड़ी है और चार नंबर की रो में पड़ी है। तो दोस्तों उस सेल का जो एड्रेस होगा वो होगा डी फोर, यानी कि इकतीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे हमारे पास में बत्तीसवां प्रश्न पूछा गया है, अगर किसी टेक्स्ट की साइज सेल की चौड़ाई से अधिक हो तो आप किस ऑप्शन का उपयोग करेंगे? तो दोस्तों मैं उन टेक्स्टों को उस सेल में फिट करने के लिए रेप टेक्स्ट ऑप्शन है उसका उपयोग करूंगा, यानी कि बत्तीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे हमारे पास में तैंतीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस एक्सेल में सेव की गई फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? तो वो फाइल एम एस एक्सेल के अंदर डॉट एक्स एल एस एक्स नाम से सेव होती है, यानी कि तैंतीसवें का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हमारे पास में चौंतीसवां प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों जो हमारे पास में ऑप्शन नंबर ए है वही हमारे पास में असत्य कथन है। इसमें कहा गया है एम एस एक्सेल में हम चार्ट इंसर्ट नहीं कर सकते। नहीं दोस्तों, यदि हमें कोई परसेंटेज निकालना है, जैसे कि ये क्या होते हैं, चार्ट्स होते हैं, इनका हम उपयोग करते हैं, जैसे कि यहाँ पे आ गया छः परसेंट, यहाँ पे आ गया दो परसेंट, यहाँ पे आ गया आठ परसेंट, तो ये कार्य जो है वो एम एस एक्सेल के अंदर ही होता है, यानी कि ये वाला कथन क्या है, बिल्कुल असत्य है। आगे हमारे पास में पैंतीसवां प्रश्न पूछा गया है, एम एस एक्सेल में फिल्टरिंग ऑप्शन का उपयोग करके डाटा सॉर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों एम एस एक्सेल के अंदर फिल्टरिंग फंक्शन का उपयोग करके हम जो डाटा है वो असेंडिंग ऑर्डर में भी सॉर्ट कर सकते हैं, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी सेव कर सकते हैं, और कलर के अनुसार भी हम डाटा को इंसर्ट कर सकते हैं, यानी कि इन तीनों माध्यमों से हम क्या कर सकते हैं, डाटा को इंसर्ट कर सकते हैं। तो पैंतीसवें का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, दिए गए सभी। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपको इस वीडियो के अंदर आपके RKCL Exam के नए सिलेबस के अनुसार 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बताए। दोस्तों यदि आपको ये मॉडल पेपर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आपके इन 35 प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। और साथ ही यदि आपका कोई ऐसा फ्रेंड है जिसका आने वाला RSCIT का पेपर होने वाला है तो उसको भी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो है वो शेयर कर दो ताकि उसका फायदा है वो भी हो सके, क्योंकि यदि आप किसी की हेल्प करोगे तो भगवान भी आपकी एक ना एक दिन जरूर हेल्प करेगा। तो दोस्तों अब इस वीडियो में तो इतना ही था, अब मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।